माननीय राष्टरपती महोदया तथा मंच पर उपस्तित सभी माननीवरों को अभिवादन यह हम सब के लिए बड़ी गरुकी वाद है कि हमें आपके समक्ष अपने विचार प्रसुस करने का मौका मिल रहा है आज मैं उस सेवा के बार में बोलने जा रहा हूँ जिसका इतियाज बहुत प्राचिन है जिसका वरतमान बहुत सेवा दई है और जिसका भविश्य बहुत आवशकता पूर्ण है कवटिले के अर्थाशास्त्र से लेकर आधुनिक काल तक अंतरका सुरक्षा की निव जिस सेवा ने संभाली है वो पुलिस सेवा है यह एक ऐसी सेवा है जो भारत को एकात्मता और सुरक्षा से जोड़कर भारत में शांतादा रखती है महोदया मैं महाराष्टर के एक छोटे गाव से आया हूँ जो एक पुरुशेप्रदान गाव है पर वहाँ पर भी लोगों के सेवा करते वक्त पुलिस को मैंने हर रोज देखा है और वहाँ पर लोगों के मन में पुलिस के बारे में जो सम्मान और विश्वास है यही भारतिय पुलिस का येश है ऐसा में कह सकता हूँ महोदया यह अकादमी हमें गुरुकुल जैसे ही लगती है जहाँ पर हमें इंडोर तथा आउटडोर ऐसा विशिष्टे ट्रेनिंग दिया जाता है यहाँ पर विविदे विश्यों के साथ साथ समय विवस्तापन, अनुशासन, आत्मनिर्भरता, ऐसे सवस्कार हमें दिये जाते है जिससे मेरे जैसे अनेक किसान पुत्रों को विध्यारती से अधिकारी बनाने में यह अकादमी बहुत अच्छा रोल प्ले करती है महोदया, इस प्रशिक्षन से भारतिय विवस्ता, भारतिय समाच तथा पुलिसिंग के बारे में हमारे विचारों में बहुत सकरात्मत प्रणाम हुआ है यहाँ आने से पहले हम पुलिस उनको एक फोर्स ऐसा मानते थे पर यहाँ आने के बाद और यहाँ पढ़ाई करने के बाद हमें यह पता चला कि पुलिस एक फोर्स नहीं बलके एक सेवा है जो हर दिन और हर वक्त देश की सेवा में जुटे रहती है कोई गुणा हो, कोई आपत्ती हो, कोई उत्सव हो या भीड नियंत्रण हो, पुलिश हमेशा वहाँ पर सेवा देने के लिए तत्पर रहती है कुवीड काल में भारतिय पुलिस का नईतिक और मानवी जहरा कुरे विश्वने देखा है जहां लोगों की सेवा करते वक्त, 2000 से भी ज़्यादा पुलिस कर्मियों ने अपना बलिदान दिया था महोदया, हर एक पुलिस वर्दिधारी नागरिक होता है और हर एक नागरिक बिनावर्दी का पुलिस होता है यह समुदाइक पुलिसिंग यानि कम्मुनिटी पुलिसिंग की संकलपना भी हमें यह अच्छे दर से सिखाई गई है जहां पर पुलिस और नागरिक साथ में मिलकर गुना का प्रतिबंदन करने में मदद करते हैं परन्तु अभी भी भारतिय पुलिसिंगे सामने बहुत चनोतिया खड़ी हैं। पुलिस कर्मियों की कम संख्या, काम का ज़ाधा प्रिशर, साइबर क्राइम, ड्रक्स की समस्या, मैलायों के गुरुद्ध बढ़ते अपरात यही कुछ चनोतिया भारतिय कुलिसिंगे सामने ह विश्वास है कि इस अकादे में ने जो हमें प्रशिक्षन गिया है उस प्रशिक्षन से आने वाले समय में इन चनोतियों का समना हम कर सकेंगे। मोह दया अनुबो कतन समाप्त करन से पहले मैं ज़रू को होना चाहूंगा कि हमें गर है अपनी सेवा पर और आने वाले समय में मैं और मेरे साथी अपनी सेवा का ये गवरव और सम्मान और भी बढ़ाएंगे धन्यवाद जैहिंद अब मैं मेरे साथी नेपाल कोलिस की मीस अ सामत्रत करता हो जैहिंद मानने रस्ट्रपती मोह दया तथा मंच पर उपस्तित गणमाने अथितिकन आज इस अवसर पर मेरे अनुबब को आपकी समग से प्रस्तित करना मेरे लिए बहुत सम्मान और गवरव की बात है मानने रस्ट्रपती जी, कई दसकों से नेपाल पुलिस और भारतिय पुलिस के बीच समनवे रहा है जिसके कारण सन 1954 में नेपाल पुलिस सेवा से दो पुलिस अधिकारिया IPS प्रसिछन में भाग लेने आए इसी तरह हम नेपाल के पांच चैनित पुलिस अधिकारी 28 मार्स 2022 को IPS प्रसिछन में भाग लेने के लिए चरदार भलब भाई बडिल नाशनल पुलिस अकेडेमी में आए और हमें यहां प्रसिछित हुए लगभग 10 महीने हो गए है मालनिय राष्टरपतिजी हर दिन अपरादी तकनिकी और विकास के साथ अपने अपराद प्रक्रियाव को बदलता है जो दुनिया भर में पुलिस की जांच में हमेसा चुनोतिया खड़ा करता है जो दुनिया भर की पुलिस को एक साथ खड़ा होके अपराद के खिलाफ लड़ना है तो हमारे पडुसी देश फारत सदियों से हमारे मित्र रहा है और दोनों देशों में विवित सांस्क्रितिक, ठार्मिक और पारिवारिक समंदर रहा है यही रिष्टे के साथ पुलिस की छामता बढ़ाने के लिए अपराद नियांतरन और जांच में एक दुसरे की मदद करने के हैतु यह एक विशेश मंच है अतित में इस विशेश मंच IPS से इसनातक करने वाले पुलिस अधिकारियों द्वारा किये गए अपराद नियांतरन जांच और सफल समनवे के कारण मेरे देश की हर पुलिस अधिकारी इस मंच में भाग लेने के लिए उच्चुक है लेकिन हम में से ही कुछ पाकेशाल या अधिकारिया को यह अवसर मिलता है मालन ये राष्ट्रपति जी मैं ये कह सकती हूँ कि हमने आपसी समनवे और मौजुदा कानूनों के अनुपालन के मार्थिम से एक दुसरे का साथ सहयोग और समनवे किया है जबकि हमारे दोनों देशों के खुली सिमावे के कारण अपरादी सिमा पार्चिप सकते थे इतना ही नहीं बलकि दुनिया के अन्य हिस्सों में किस तरह की समाज मौजुद है अपरादों की प्रक्रिती क्या है ववी समें हमारे कानून लागू करने वालों के लिए क्या अवसर या चुनवतिया है यहाँ बेटे विविन्य देशों के पुलिस अधिकारिया के भागी प्राप्त करने से हमें और हमारे आने वाले पिडियो के पिडियो को सुरक्षित दुनिया बनाने में मदद मी लेगी में सल्दार भलब पाई पटेल नस्नल पुलिस अकैडेमी को इस समानित सभा में मेरे कुछ सब्द बोलने का अवसर देने के लिए धन्यवाद देना चा साथियों की पविश्य में समन्वे और कानुनों की अनुपालन द्वारा अपराद को रोकने के लिए हम अपनी पूरी कोशिस करेंगे धन्यवाद